क्षेत्र में जहां खेतों में बुआई का काम लगभग पूर्णता की ओर है, वहीं जिन लोगों ने खेती में प्रथम वर्षा के आगमन से ही उत्साहित होकर बुआई की, उन खेतों में अब अंकुरित फसलें लहलहाती नजर आ रही है। उसी में आज खेतों में लहलहाती फसलों को देखकर लगता है कि बुआई की प्रतिक्रिया पूरी तरह सफल व साकार रूप धारण कर रही है। लेकिन इस वर्ष बारिश की बेरुखी से किसानों की आंखों में खुशी कम व चिंता ज्यादा दिखाई दे रही है। इसके चलते किसानों को अब दमदार बारिश का इंतजार है। इस वर्ष जहां क्षेत्र में सोयाबीन की बुआई का दायरा अधिक है, तो वहीं कपास तुअर की बुआई को लेकर किसानों में उतना उत्साह नजर नहीं आया। लेकिन जो फसल आज खेतों में अंकुरित होकर लहलहाती किसानों को खुशी दे रही है, वह भी बारिश की अनियमितता से संकट में पड़ सकती है। अंकुरित हरी भरी फसलों को अच्छी व ज़बरदस्त वर्षा की दरकार है। यदि दो चार दिनों से रूठे मेघों के कारवां ने अगर जिला के किसानों के खेत का रुख करने में देरी की, तो इस वर्ष क्षेत्र में पेयजल समस्या से सभी गांवों में हाहाकार मच जाएगा। एक माह से अधिक बारिश के मौसम की शुरुआत हुए गुजर चुका है। इसके बावजूद संतोषजनक बारिश न होने से लोगों की समस्याओं का समाधान नहीं हो पाया। आज भी ग्रामीण में कुएं, हैंडपंप, भूजल स्तर नहीं बढ़ा है। कई कुएं सूखते हुए नजर आ रहे हैं। कुल मिलाकर आज की स्थिति में खेतों में खड़ी अंकुरित फसल को जीवित रहने व ग्रामीण क्षेत्रों में पीने के पानी की समस्या से निजात के लिए अच्छी व ज़बरदस्त बारिश की ज़रूरत है।